कि लाज्ट टॉपिक के अंदर हम ने पढ़ा था कि जो माइक्रोर्गेनिजम्स होते हैं वो हमारे फ्रेंड्स कैसे होते हैं और फ्रेंडली कैसे होते हैं नेक्स्ट के अदर हम पढ़ेंगे अब फूर्ड प्रिजर्वेशन क्या होगा और उसके बाद रहता है नाइट्रोज टीक है फूर्ड को किस तरह के से बचाया जा सकता है और उस नहीं होने से ठिक है फ्रस्ट पॉइंट हमारा इसके अंदर आता है वाई प्रेंडल सब्सक्राइब जो भी एडीबल ऑयल्स होते हैं या फिर असे बहुते हैं वो पिकल्स एसिड कौनसा यह नेकि कोई भी असि जो विनेगर होता है उसको हम पिकल्स के अंदर डाल देते हैं माइक्रॉब्स को ग्रोथ के लिए चेक करने के लिए उसको ठीक है तो यहां सब से पहला यूज क्या होगा बाइक क्या विकल्स ही जो एडिवल ओयल होता है खाने के लाइक जो ओयल होगा एडिवल और डाल देंगे पिकल्स के अंदर डाल देंगे ठीक है किस चीज के लिए प्रिवेंशन के लिए फूड को अटैक जो माइक्रोब्स करते हैं उस चीज से उसको बचाने के लिए नेक्स आता है बाइक कॉमन साल्ट अगे आजैगा ग्रेड नाइज के अंदर कॉमन साल्ट कहां डाला जाता है जो फीश होती है या मीट होती है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए माइक्रोब्स से उनके उपर कॉमन साल्ट का यूज किया जाता है उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है, शूगर, शूगर से किस तरीके से, हर्ट पॉइंट हमारा आता है, बाई, शूगर, जैसे जैलीज होते हैं, और जैम्स होते हैं, उनके अंदर क्या हो जाएगा, शूगर डाला जाएगा उनको माइक्रोब्स से, बचाने के लिए और प्रोड्यूस कराने के लिए क्या शूगर प्रोड्यूस कराई जाती है, चीक है, जैम्स एंड जैलीज के अंदर, शूगर का यूज होगा, उसके बा कोई एंड विनेगर सीकल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए ठीक है उसके पाद नेक्स्ट पॉइन हमारा आता है हीट एंड हीट एंड कोई जो ट्रीटमेंट हम देते हैं फूड को उस चिस लिए एक विनेगर वेज़िटेबल एंड फूट के अंदर भी डलता है वेज़िटेबल एंड फूट के अंदर ठीक है हमने पढ़ा कि फूड प्रीजर्वेशन के क्या-क्या मैथड हो सकते हैं कोमन मैथड क्यमिकल डालके पूड की अंदर उसके बाल क्यमिकल मतल्स एसीड का गया है। वाइक कोमन सॉल्ट से फिच एंड मेट जो होगा उसको प्रोटेक्ट के आ जाता है। नेक्स आता है वाइशूगर शूगर यानि की जैंस एंड जैली के अंदर सुगर प्रोड्यूस की जाती है। प्रोटेक्ट करने के लिए ओल एंड विनेगर का यूज होता है इकल्स, वेजटेबल्स, फ्रूट्स, फिश एंड मीट के लिए चीक है अब नेक्स्ट कोईंट आता है होट एंड पॉल्ड ट्रीटमेंट होट एंड गोल्ड ट्रीट क्या हो गा हम लिक को हम जन्रली ऐसे ही दिश्यों के लिए पे एसको क्या करेंगे बोईल करें इसका तेपरशर इंक्रीज हो जाएगा फिर उसके बाद उसको कूलिंग देंगे क्नेक बाद वह क्या हो जाएगा refrigerator उसके यूज हो जाएगा तो hot boil करके किसी भी चीज को चाहिए वो vegetables है या फिर वो milk है उसको boil करके या फिर cold यानि की refrigerator के through उस चीज को protect किया जाता है food को poisonous से बचाने के लिए तो hot और cold के अंदर क्या आ जाएगा hot के अंदर तो आ जाएगा boiling किसी भी चीज को boil करके cold के अंदर किसी भी चीज को refrigerator में put करके refrigerator के अंदर put करके उस चीज को protect होने से protect किया जाता है poisonous से चीक है अब next point आता है कि जो milk होता है milk का एक posturization process होता है वो किस तरीके से without boiling यानि कि उसको क्या करना है 15 to 30 seconds सक सिरफ boil करके उसको रखके and instant उसको cold करके cool करके और क्या करना है हम उसको protect कर सकते हैं इस process को posturization बोला गया posturization of posturization of milk milk चीक है इस process को किसने दिया posturization को लूइस question है कि जो milk होता है उसको without boiling भी हम प्रोजेक्ट कर सकते हैं ठीक है next point आता है storage and packaging का storage and packaging का मतलब क्या है हमने लास्ट चैप्टर के अंदर भी पढ़ा ला कि जो क्रॉप हमने या ग्रेंज जो होती हमने harvest करने के बाद store की थी after drying यानि कि सुखाने के बाद ताकि उसके अंदर humidity ना हो या फिर उसके अंदर क्या ना हो एर क्रोस ना कर सके तो उस एर क्रोसिंग प्वेंट को बचाने के लिए जो हम storage और packaging करते हैं वो air tight वरतन के अंदर करते हैं या फिर bags के अंदर करते हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं उसके अंदर air क्रोस ना कर सके ताकि वो चीज स्पॉल होने से बच सके यह थे हमारे जो points है जो common method सब food को protect करने के लिए poisonous नेक्स्ट पॉइंट आता है nitrogen fixation nitrogen fixation के अंदर rhizorbeum नाम का bacteria fix करता है nitrogen fix रखता है ठीक है इसको fixation बोला गया अब इसका important point आता है कि what is nitrogen cycle what is nitrogen cycle देखो हमने पड़ा nitrogen के बारे में कि कुछ bacteria ऐसे होते हैं वो nitrogen को atmosphere हमारे atmosphere के अंदर nitrogen की quantity है वो कितनी है 78% है हमारे atmosphere क्या ठीक है उसके बाद बात आती है कि जो bacteria होते हैं वो atmosphere से nitrogen को लेके soil को देते हैं वहां क्या होता है जितना भी decomposition होता है वो उसको simple यानिकी nitrogenous substance के अंदर convert कर देते हैं जो nitrogen होती तो bacteria nitrogen देते हैं soil को soil को अब soil से वो क्या होती है nitrogenous compounds हो जाते है nitrogenous compounds क्योंकि क्योंकि वहां क्या होते है nutrient होते हैं plants के उसके बाद कुछ bacteria ऐसे होते हैं nitrogenous compound के कुछ part को nitrogenous में क्या कर देते हैं convert कर देते हैं फिर दोबारा से nitrogen हमारी atmosphere के अंदर mix हो जाती है फिर से हमारे plants के काम आती है यह तो nitrogen cycle atmosphere के अंदर nitrogen है nitrogen निकली वहां से by bacteria चीक है bacteria ने क्या किया जितमें भी जो die animals होते हैं या कुछ भी होते हैं उन्होंने वहां पे nitrogenous compound को produce करा दिया soil के अंदर तो कुछ bacteria ऐसे आये जिन्होंने nitrogenous compound को convert कर दिया nitrogen gas के अंदर फिर वो दोबारा से atmosphere के अंदर mix हो जाती है और वो जो nitrogen होती है वो remains same और less क्या होती है constant होती है ठीक है यह तर nitrogen cycle की एक बार use होने के बाद दोबारा फिर से वो nitrogen क्या करती है atmosphere के अंदर enter करती है तो हमने पढ़ा इस chapter में microorganisms के बारे में कि वो हमारे किस तरीके से काम आते हैं और किस तरीके से हमारे लिए harmful होते हैं